इस mango सीज़न क्या आपने ये ट्राई किया है? जल्दी से ट्राई कर लीजिए, बहुत ज़्यादा यमी है। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैंने इसको बनाने के लिए पाव लीटर दूध लिया है एक पैन में, उसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर देंगे, गैस ऑन है। फिर उसमें चीनी ऐड कर देंगे, दो टेबल स्पून के करीब चीनी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स जब हो जाएगी फिर इसमें हम ऐड कर देंगे सेवइयाँ। सेवइयाँ वही जो हम ईद में बनाते हैं शीर खुरमे में, वो वाली सेवइयाँ रोस्ट करके ऑलरेडी रखी हुई है, तो घी में रोस्ट किया था मैंने, तो इसको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर देंगे। इतने देर तक पकाएंगे पाँच दस मिनट ताकि सेवइयाँ फूल जाएँ अच्छे से। जब सेवइयाँ फूल जाएगी, दूध में अच्छे से बॉईल आ जाएगा, उसके बाद हम इसमें ये कस्टर्ड पाउडर ऐड कर देंगे। mango कस्टर्ड पाउडर जो पहले ही मैंने दूध में घोल के रखा हुआ था वो इसे मैं ऐड कर दूँगी इसके अंदर और फिर इसे दस मिनट तक और पका लेंगे ताकि सेवइयों में जो कसर है वो भी निकल जाए और सब अच्छे से मिक्स हो जाए, फूल जाए सब अच्छी तरीके से और कंसिस्टेंसी भी जो है इसकी अच्छी हो जाए। थोड़ी देर पकाने के बाद इसे रूम टेम्परेचर पे आप मतलब ठंडा कर लें। उसके बाद एक कंटेनर ले लें, एक कंटेनर में इसे आप ट्रांसफ़र कर लें। अब मैं थोड़ा सा था इसलिए मैंने छोटा वाला लिया है, अगर आप ज़्यादा बनाएंगे तो उसके हिसाब से क्वांटिटी आप ले लें। उसके बाद इसमें सारे mango के चंक्स काट दें। मैंने हाफ़ mango इसमें काट के डाला हुआ था, आप चाहें तो जितनी मर्ज़ी चाहे डाल दें। इसको आप चिल्ड करें, एकदम ठंडा करके सर्व करेंगे, सब लोग आपके तारीफ़ों के पुल बांधेंगे। बहुत ही टेस्टी यमी डिलीशियस बन के रेडी होता है। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।